यातायात पुलिस द्वारा की गई कार्रवाई में चौंतीस वाहनों का चालान, आधा दर्जन से अधिक पुलिसकर्मियों का भी काटा गया चालान। जनपद आजमगढ़ में मालवाहक वाहनों से जैसे ट्रैक्टर, ट्राली, डाला, डंपर इत्यादि पर यात्रा करने वाले अथवा मालवाहक वाहनों से यात्रियों को ढोने में प्रयोग करने वाले वाहनों के विरुद्ध विशेष चेकिंग अभियान चलाया गया। अभियान के दौरान जनपद के सभी थाना क्षेत्र में चेकिंग अभियान के साथ साथ ग्रामों में आमजन को जागरूक करने के लिए भी जागरूकता अभियान चलाया गया। अभियान के दौरान जनपद के एक सौ पंचानवे गाँव में तीन हजार दो सौ बाईस व्यक्तियों को जागरूक किया गया और चेकिंग के दौरान ट्रैक्टर, ट्राली, पिकअप, डाला तथा अन्य मालवाहक द्वारा यात्री ढोने वाले चौंतीस वाहनों के विरुद्ध चालान की कार्रवाई की गई, जिसमें एक ट्रैक्टर जिसमें लगभग तीस सवारी और एक पिकअप जिसके ऊपर पाँच सवारी बैठे हुए थे को सीज भी किया गया और बीस हजार रुपया शमन शुल्क वसूला गया। इसके अलावा पुलिस ऑफिस आजमगढ़ से पहाड़पुर तिराहे तक पैदल गश्त कर आमजन को जागरूक किया गया तथा हेलमेट, तीन सवारी, नो पार्किंग, अन्य यातायात नियमों के उल्लंघन करने वाले वाहनों के विरुद्ध चालान की कार्रवाई की गई, जिसमें आधा दर्जन से अधिक पुलिसकर्मियों का भी चालान किया गया। गश्त और चेकिंग के दौरान शहर के दुकानदारों को भी सड़क पर अतिक्रमण न करने के संबंध में चेतावनी दी गई। इस मौके पर बताया गया कि M A P P L S app के जरिए आम जनमानस को सुलभ यातायात व्यवस्था की जानकारी मिलेगी। जनपद वासियों को अवगत कराया गया कि उत्तर प्रदेश पुलिस और मैप माई इंडिया के माध्यम से प्रदेश में यातायात व्यवस्था को सुलभ बनाए रखने के लिए एम ओ यू किया गया है, जिसके माध्यम से अवगत कराया गया कि मैप माई इंडिया द्वारा स्वदेशी M A P P L S app के माध्यम से सड़कों पर चलने वाले आम जनमानस को यातायात व्यवस्था और सड़क सुरक्षा के लिए अलर्ट किया जाएगा। इस मैप के माध्यम से उपयोगकर्ताओं को यातायात सुरक्षा संबंधी अलर्ट जैसे जुलूस, विरोध रैलियां, वीआईपी मूवमेंट, डायवर्जन अलर्ट, यातायात जाम, ओवर स्पीडिंग, सड़क दुर्घटना प्रभावित क्षेत्र, स्पीड ब्रेकर, अंधा मोड़, घुमावदार सड़क आदि सड़क सुरक्षा संबंधी जानकारी प्राप्त होगी। अतः आम जनता से अपील की गई कि अपने मोबाइल फ़ोन में गूगल प्ले स्टोर के ज़रिए M A P P L S app download करके उपरोक्त सुविधाओं का लाभ ले सकते हैं।